अस्सलाम वालेकुम एंड हेलो दोस्तों, मैं zulekha arafat, Zulekha's kitchen dot com से। तो चलिए आज हम बनाते हैं सफ़ेद urad dal। आप इसे सफ़ेद mash ki dal से भी जानते होंगे। मैं इसे हरे मसाले के अंदर डाल के बनाने वाली हूँ, जिसमें बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स हमें चाहिएंगे। और जब ये बन जाती है तब आपको क्या करना है, जो बाजरे के रोटी को चूरा करके उसके ऊपर ये दाल डाल के थोड़ा सा घी, असली घी डालें और जो प्याज होती है उसको फोड़ के इसके साथ खाएं, मज़ेदार लगता है, बहुत ही बेहतरीन टेस्ट लगता है। ये 200 ग्राम सफ़ेद urad ki dal है। इसे मैंने 2 घंटे पहले 2-3 पानी से धो लिया था और साफ़ पानी में भिगाने रख दिया था। अब 2 घंटे बाद एक पतीली के अंदर नितार कर ये सारी दाल डाल दीजिए। इसके साथ साथ 8 से 10 ग्लास पानी डाल दीजिए। मेरा ग्लास छोटा है इसके लिए मैं 8 से 10 ले रही हूँ। 8 से 10 ग्लास है। इसके अंदर चुटकी भर आधा टीस्पून जितना हल्दी डाल दीजिए और इसे चूल्हे पर फास्ट आंच पर पकाइए जब तक एक उबाल नहीं आ जाता। एक उबाल आ जाए तो इसे स्लो कर दीजिए। आप पतीली में नहीं बनाना चाहते हैं तो आप कुकर में भी बना सकते हैं। 2 सीटी खिलाइए फास्ट आंच पर और चूल्हा बंद कर दीजिए। इतने में तो बहुत अच्छे से गल जाएगी जब भीगी हुई है 2 घंटे से। तो स्लो आंच पर इसे पकने दीजिए। आपने तब तक पकाना है जब तक ये पूरी तरीके से गल नहीं जाती। इन बिटवीन अगर आपको ऐसा लगे, बार बार आके आप चेक कर लीजिए, लगे तो आप थोड़ा सा पानी डाल दीजिए और पकने रख दीजिए। इस तरीके से आप ढक्कन ढक कर इसे धीमी आंच पर पकाएं। ढक्कन पूरी तरीके से मत ढाकिएगा, इस तरीके से थोड़ा खुला रखिएगा, नहीं तो जो पानी है अंदर का पूरा बाहर आएगा और आपका चूल्हा ख़राब हो सकता है। साइड बाय साइड हरा मसाला बना लेते हैं। ये 1 कप मैंने टाइटली पैक्ड ये जो कोथमीर है उसे लिया है, या फिर आप चाहें तो एक जूड़ी जो मिलती है वो सारी ले लें। उसे बहुत अच्छे से धो लें 2-3 पानी से। कौली कौली डंडियाँ हैं वो ले लीजिएगा। और चलिए ये है 5 से 6 हरी मिर्चें। हरी मिर्चें आप अपने स्वाद अनुसार ही लीजिएगा। ये एक छोटा चाय का चम्मच साबुत ज़ीरा है और ये है लहसुन तकरीबन 7 से 8 कली। अब ये जो सारी चीज़ें हैं, जैसे ये धुली हुई कोथमीर है, हरी मिर्ची, लहसुन और ये साबुत ज़ीरा, ये सारी चीज़ों को आप ये जो मिक्सर जार है उसके छोटे वाले जार के अंदर डालिए और बहुत अच्छा पहले फ्यू सेकंड्स के लिए पीस लीजिए। थोड़े ही सेकंड्स हो जाएं उसके बाद 3-4 टेबलस्पून जितना पानी डालिए और इसे बहुत अच्छे से बारीक पीस लीजिए। ये देखिए इस तरीके से पेस्ट बन जाए तो साइड पर रख दीजिए। अब हम दाल पर आते हैं। दाल को मैंने बीच में एक बार चेक किया था और थोड़ा सा पानी डाला था, पानी की ज़रूरत थी तो। ये देखिए बहुत अच्छे से गल चुकी है, एकदम एकदम अच्छे से गल चुकी है। तो अब मैं डाल देती हूँ ये जो हरा मसाला मैंने बनाकर साइड पर रखा है, ये पूरा सारा डाल दीजिए इसके अंदर। जो मिक्सर जार वगैरह के ढक्कन वगैरह पे भी लगा हो तो सारा डाल दीजिए और नमक अच्छे से डाल दीजिए स्वाद अनुसार। चला लीजिए इसे एक चम्मच की मदद से और टेस्ट कर लीजिए, नमक कम लगे तो ऊपर से बेशक डाल दीजिए। 1 कप पानी में ये जो मिक्सर जार के अंदर डाल रही हूँ उसमें चलाकर ये जो दाल है उसमें डाल देती हूँ।
एक बार चम्मच की मदद से चला लीजिए और नमक वगैरह कम लगे तो आप चेक कर लीजिए और डाल दीजिए और धीमी आंच पर इसे तकरीबन 12 से 15 मिनट तक पकने रख दीजिए। अच्छा, सबसे इम्पोर्टेंट स्टेप अभी ये है, देसी खानों में जब तक घी ना जाए तो मज़ा ही नहीं आता। तो मैं दो से तीन टेबलस्पून भरकर घी डाल रही हूँ। घी को मैंने कुछ भी नहीं किया है, पकाया नहीं है, डायरेक्टली डाल रही हूँ। अब ये बारह तेरह मिनट हो जाएगी तो मैं ये जो दाल है इसका चूल्हा बंद कर दूँगी। चलिए मिक्स कर लीजिए और चूल्हे पर ही रहने दीजिए। अच्छा, एक और पॉइंट मुझे शेयर करनी थी कि मैंने, आपने देखा है, झेरनी से झेरा ही नहीं है बिल्कुल भी। दाल को मैश करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी क्योंकि वो इतनी अच्छे से गल चुकी थी कि वो एक दूसरे में कंबाइंड हो गई। लेकिन आप चाहें तो झेर सकते हैं बेशक। आप जब ये हरा मसाला डालते हैं उससे पहले झेर लीजिएगा। चलिए नमक टेस्ट कर लेती हूँ, थोड़ा सा कम लग रहा है तो मैं थोड़ा सा डाल देती हूँ। तकरीबन 12 मिनट हो चुके हैं। अब मेरी दाल बहुत अच्छे से पक चुकी है, खूबसूरत तो दिख ही रही है लेकिन टेस्ट में भी बड़ी लजीज है। तो अब मैं इसका चूल्हा बंद कर देती हूँ। हरी मिर्चियाँ अपने स्वाद अनुसार इस रेसिपी में डालें। एक प्लेट के अंदर गर्मा गर्म Bajre ki Roti के चूरे कीजिए। वैसे Bajre ki Roti भी मैंने अपडेट की है, आपको रेसिपी लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर दे देती हूँ, आप वहाँ चेक कर सकते हैं। प्याज को भी देसी स्टाइल में हाथ से फोड़ कर रखिए साइड पर खाने के लिए। अब ये जो बाजरे की जो चूरा किया है आपने हाथों की मदद से, इसके ऊपर तीन चार बड़े चम्मच ये जो हरी mash ki dal गर्मा गर्म डालें। इसके ऊपर दो से तीन टेबलस्पून घी के डालें, असली घी के, ये डालना मत भूलिएगा। और इसे जो हमने साइड पर प्याज रखी है उसके साथ बड़े मज़े से खाइए। अगर आपको मेरी ये देसी रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और अगर आप बनाएं तो मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा। मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। फिर से हाजिर होंगी एक नई शानदार रेसिपी के साथ। अंटिल then take care, अल्लाह हाफिज़।